राहुल गांधी को प्रिटिसाइज किया है, उनका जो सब्ध है, वो सब्ध सुप्रीम कोर्ट कभी एन्रोज नहीं करता है, निभेनन करूंगा कॉंगरेस को, पूरा जाजमेना प्रकास कर दिजे, लोगों को मालूम होगा कि राहुल गांधी को क्लीन सित मिला है या नहीं मि तेखे जो सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेन डिया है वो जजमेन ने राहूल गांदी को भर्पूर अ अपना भाषा में कृतिसाइज किया है और ये भी बोला है कि उनका जो भासा है उनका जो सब्ध है वो सब्ध सुप्रीम कोट कभी एंडरोस नहीं करता है तो हमारे जो कॉंग्रेस का दोस्त है उन्होंने जो उनका पानिश्मेन जो रद हुआ है उनका बारे में उन्होंने बोला लेकिन ओही जाजमेन का paragraph 8 और paragraph 12 में जो राहूल गांधी जी का बारे में बोला गिया है खास करके उनका बानी और उनका वेवहर के लिए उसका बारे में ओलुक ओला paragraph जनता का सामने नहीं लाया था तो मैं निवेदन करूंगा Congress को कि आपका अधिकारिक Twitter account से पूरा जाजमेना प्रकास कर दीजे तब लोगु को मालूम होगा कि राहूल गांधी को clean sheet मिला है या नहीं मिला है राहूल गांधी को criticize किया है उनका जो सब्ध है वो सब्ध सुप्रीम कोर्ट कभी एंड्रोस नहीं करता है निवेदन करूंगा Congress को पूरा जाजमेना प्रकास कर दीजे लोगु को मालूम होगा कि राहूल गांधी को clean sheet मिला है या नहीं मिला है तेखिये जो सुप्रीम कोर्ट ने जो judgment दिया है वो judgment ने राहूल गांधी को भरपूर अपना भासा में criticize किया है और ये भी बोला है कि उनका जो भासा है उनका जो सब्ध है वो सब्ध सुप्रीम कोर्ट कभी एंड्रोस नहीं करता है तो हमारे जो Congress का दोस्त है उन्होंने जो उनका punishment जो रद हुआ है उनका बारे में उन्होंने बोला लेकिन ओही जाजमेन का paragraph 8 और paragraph 12 में जो राहूल गांधी जी का बारे में बोला गिया है खास करके उनका बानी और उनका वेवहर के लिए उसका बारे में ओलुक ओला पेरेग्राफ जन्ता का सामने नहीं लाया था तो मैं निवेदन करूंगा Congress को कि आप और आपका अधिकरिक Twitter account से पूरा judgment आप प्रकास कर दीजे तब लोगों को मालूम होगा कि राहूल गांधी को clean sheet मिला है या नहीं मिला है तेखिये जो सुप्रीम कोर्ट ने जो judgment दिया है वो judgment ने राहूल गांधी को भरपूर अपना भासा में criticize किया है और ये भी बोला है कि उनका जो भासा है उनका जो सब्ध है वो सब्ध सुप्रीम कोर्ट कभी एंड्रोस नहीं करता है तो हमारे जो Congress का दोस्त है उन्होंने जो उनका punishment जो रद हुआ है उनका बारे में उन्होंने बोला लेकिन ओही judgment का paragraph 8 और paragraph 12 में जो राहूल गांधी जी का बारे में बोला गिया है खास करके उनका बानी और उनका वेवहर के लिए उसका बारे में ओलुक ओला paragraph जनता का सामने नहीं लाया था तो मैं निवेदन करूंगा Congress को कि आपका अधिकरिक Twitter account से पूरा judgment आप प्रकास कर दीजे तब लोगों को मालूम होगा कि राहूल गांधी को clean sheet मिला है या नहीं मिला है